Hello everyone, welcome back to Mathputix. आज के हमारे लेक्चर में हम Full-wave rectifier, उसमें हम Center Tap Transformer और Full-wave bridge rectifier, output frequency और एफिशिएंसी, उसकी nature of rectifier, ripple factor और उनके आपस में कंपैरिजन को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अब Full-wave rectifier क्या है? Full-wave rectifier में हम दोनों जो साइकिल्स थे, जो पॉजिटिव और नेगेटिव साइकिल, उनका हम आउटपुट लेते हैं और दोनों साइकिल्स को हम सेम डायरेक्शन में फ्लो करवाते हैं जो आउटपुट पे हमें, आउटपुट लोड पे हमें मिल रहा होता है। इसमें हम जनरली टू डायोड्स यूज करते हैं रेक्टिफिकेशन के लिए। एक डायोड जो है सो वो पॉजिटिव साइकिल को, इनपुट पॉजिटिव साइकिल रेक्टिफाई कर रहा होता है और दूसरा साइकिल जो है सो वो नेगेटिव हाफ साइकिल को रेक्टिफाई कर, कर रहा होता है और सप्लाई करता है करंट लोड को। तो अगर हम इसमें देखें तो Full-wave rectifier में हमारे पास एक Center Tap Full-wave Transformer जिसमें हम ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं, Center Tap rectifier होता है और दूसरा होता है हमारे पास Full-wave bridge rectifier। अब अगर हम Center Tap Full-wave rectifier की बात करें तो Center Tap Full-wave rectifier में हम दो डायोड्स यूज करते हैं, डी वन जिसको हम नाम देते हैं डी वन और डी टू। इसमें हम एक Center Tap winding भी जो है हमारे ये Center Tap winding हम ये भी यूज करते हैं। उसके अलावा ये जो है सो हमें वो जो साइकिल है उनको हमें आउटपुट पे शो करवा रहा होता है। इसमें एक डायोड जो है सो वो पॉजिटिव साइकिल को यूज कर रहा होता है और दूसरा डायोड जो है सो वो इनपुट एसी सिग्नल के नेगेटिव हाफ को यूज कर रहा होता है। इसमें जो पीआईवी है, peak inverse voltage, Center Tap Transformer में पीआईवी हमारी डबल होती है, यानी कि हम अगर हमारे मैक्सिमम पीक वैल्यू जो है, वीएम पीक वैल्यू जिसे हम कहते हैं, अगर वो हमारी 50 है तो पीआईवी जो है सो वो 100 वोल्ट्स होता है। और इसलिए हमारे पास जो डायोड्स है, जो सेंटर टेप में डायोड यूज कर रहे होते हैं, उनकी पीआईवी डबल होनी चाहिए ताकि वो डिस्ट्रॉय ना हो। Center Tap Transformer के अगर हम वर्किंग मैकेनिज्म को देखें तो इसमें हम पॉजिटिव साइकिल जो है सो इनपुट पॉजिटिव साइकिल, इसमें ये पॉजिटिव साइकिल यहाँ से अगर हम देखें तो वो इस तरह फ्लो कर रहा होता है पॉजिटिव साइकिल, और नेगेटिव साइकिल के हमारे पास डी टू डायोड जो है सो डायोड टू वो यूज हो रहे थे और उसमें जो वेव है वो यहाँ से इस तरह इस तरफ ट्रेवल कर रहा होता है। अब पॉजिटिव साइकिल यहाँ से डी वन से होता हुआ फिर यहाँ पे लोड के पास हमारे पास आता है और उसके बाद यहाँ पे वो पॉइंट पे वापस आ जाता है या इसे कहते हैं ग्राउंड हो जाता है। तो हमारे पास जो आउटपुट है वो वहाँ पे ये डी वन शो हो रहा होता है पॉजिटिव साइकिल, और नेगेटिव साइकिल जो है सो नेगेटिव साइकिल के लिए D D two forward bias होता है और डी वन जो है वो रिवर्स बायस होता है। डी, जब डी वन रिवर्स बायस होता है तो करंट डी वन की तरफ, की तरफ से फ्लो नहीं कर रहा होता और डी टू से फ्लो करता है, जिसकी वजह से हमारे पास यहाँ से जो नेगेटिव साइकिल है वो यहाँ से होते हुए इसी तरह पॉजिटिव यहाँ से लोड पे हमें मिल रहा होता है। यानी कि हमारे पास जो इनपुट से सिग्नल है, इनपुट साइनोसाइडल वेव, वो पूरा वेव है जिसमें पॉजिटिव हाफ और नेगेटिव हाफ वो दोनों एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रहे होते हैं लोड करंट के पास। उसके बाद अगर हम इसकी एडवांटेजेस देखें तो एडवांटेजेस में इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। इनपुट एसी सिग्नल जो हम सप्लाई करते हैं उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, जो जबकि हमारे पास दोनों हाफ पॉजिटिव साइनोसाइडल के वो आउटपुट पे हमें शो हो रहे हो तो इसलिए हमारे पास इफिशिएंसी जो है वो हाई हो जाती है, यानी कि हाफ़ वेव rectifier से डबल हो जाती है। डिसएडवांटेजेस की बात करें तो डिसएडवांटेजेस में पहला जो डिसएडवांटेज आता है वो ये कि सेंटर टेप सेकेंडरी वाइंडिंग को लोकेट करना मुश्किल होता है और डीसी आउटपुट जो है सो वो स्मॉल होता है। जिस तरह हमारे पास एक डायोड जो है सो वो पॉजिटिव साइकिल को यूज़ कर रहा होता है, दूसरा डायोड नेगेटिव साइकिल को। डायोड की पीक इनवर्स वोल्टेज डबल होनी चाहिए, जिस तरह हमने पीछे डिस्कस किया था पी पी आई वी होनी चाहिए, वो डबल होनी चाहिए ताकि हमारा जो डायोड है वो डिस्ट्रॉय ना हो। अब डीसी आउटपुट स्मॉल किस तरह है इसको अगर हम समझने की कोशिश करें तो अब यहाँ पे देखें, जब हमने यहाँ पे इनपुट सिग्नल दिया 100 वोल्टेज किया, अगर लेट से हम कहते हैं यहाँ पे हमने 100 वोल्ट की इनपुट सिग्नल दी है तो हमारे पास यहाँ पे जो सेंटर टेप ट्रांसफार्मर है वो टू रेशियो वन यूज़ हो रहा है, टू रेशियो वन का। तो हमें यहाँ पे कितना मिलेगा, बी एम जो है वो यहाँ पे मिलेगा हमारे पास 50 वोल्ट्स। अब 50 वोल्ट इनपुट हमें यहाँ पे मिल रहा है, 50 वोल्ट के बाद 50 तो पूरा इनपुट सिग्नल है ना, 50 के बाद 25 वोल्ट्स मिलेंगे इस डायोड को, 25 वोल्ट्स जो है वो इस डायोड को डी वन को मिलेंगे और 25 वोल्ट्स डी टू को मिलेंगे। अब जब डी वन को 25 वोल्ट्स मिलेंगे तो 0.7 वोल्ट तो डी वन भी लेगा ऑन होने के लिए, अगर सिलिकॉन डायोड है, अगर जर्मेनियम है तो वो 0.3 वोल्ट्स लेगा। तो हमारे पास जो आउटपुट पे शो हो रहा हुआ at the time, at at the same time हमें यहाँ पे जो आउटपुट में मिल रहा है कि जब जब पॉजिटिव साइकिल यहाँ से फ्लो कर रहा है तो पॉजिटिव साइकिल यहाँ पे 0.7 लॉस हो गया, हमारे पास कितना रह गया 24.3, 24.3 तो लोड पे हमें कितना शो होगा 24.3 वोल्ट्स। और फिर जब नेगेटिव साइकिल फ्लो करेगा तो उसके उस साइड पे भी इसी तरह हमें 24.3 वोल्ट्स मिलेंगे। अब हमने इनपुट कितना दिया था 100 वोल्ट्स और हमें आउटपुट कितना मिला है 24.3 वोल्ट्स डीसी। अब ये 24.3 वोल्ट्स ये तो डीसी वोल्ट मिल रहा है, इसे भी ज़्यादा आगे फिल्टर्स यूज़ करने होते हैं, जैसे कि हमारे पास ये जो यहाँ पे आप देखें तो कितनी फ्लक्चुएशन है वेव्स के बीच में, तो ये फ्लक्चुएशंस हमारी डिवाइस को डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। तो इसके लिए हमें फिल्टर्स आगे लगाने होते हैं। तो फिल्टर्स यूज़ करके हमें अप्रोक्सीमेटली इतने 24 वोल्ट्स जब आउटपुट में मिलेगा तो 100 वोल्ट्स के मुकाबले में 24 वोल्ट्स वो के कितने हैं, बहुत ही लो वोल्टेज है। तो ये स्मॉल आउटपुट वोल्ट हमें मिल रहा होता है। उसके बाद इसकी अगर अगर हम एप्लीकेशंस की बात करें तो जहाँ पे ट्रांसफार्मर हम यूज़ करते हैं वहाँ पे यही CIRCUITS यूज़ होती हैं सिर्फ। और जन अर्ली डेज़ में हमारे पास जो बैटरी चार्जर CIRCUITS थे वहाँ पे भी ये ट्रांसफार्मर CIRCUITS, और उसके अलावा हाई पावर एप्लीकेशंस जो है वहाँ पे लार्ज वोल्टेज ड्रॉप जो है उनको रिड्यूस करने भी के लिए भी हमारे पास ये सेंटर टेप ट्रांसफार्मर्स यूज़ किए जाते हैं। उसके अलावा अर्ली डेज़ में जो ट्रांजिस्टर रेडियोज़ थे उनमें भी ये center tap full wave rectifiers use होता था क्योंकि उस टाइम पे सिलिकॉन rectifiers और ये डायोड्स की प्राइसेस हाई थी या ये कॉस्टली थे, इसलिए Center tap transformer यूज़ किया जाता था। अब आता है Full-wave bridge rectifier। एक तो इसे ब्रिज rectifier इसके लिए कहते हैं क्योंकि ये ब्रिज की तरह इसकी अरेंजमेंट जो है वो बिल्कुल ब्रिज की तरह है, इसलिए हम इसे ब्रिज, ब्रिज rectifier कह, कह रहे होते हैं। इसकी अगर एडवांटेज की बात करें तो एक एडवांटेज ये है कि यहाँ पे Center tap transformer की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें एडवांटेज एक ये है कि इसमें Center tap transformer की अब नीड जो है वो ख़त्म हो गई है, Center tap की ज़रूरत नहीं है। अब इसकी कनेक्टिविटी जो है वो इस तरह बनाई गई है कि ये एक ब्रिज की तरह लुक देता है। तो इसमें क्या होता है, एक साइड पे यहाँ पे इस साइड पे हमारा क्या होता है, इस पे हम इनपुट दे रहे होते हैं, एक साइड पे इनपुट देते हैं और दूसरी साइड पे ब्रिज कनेक्टिविटी क्या करते हैं, लोड को कनेक्ट कर देते हैं और दूसरी साइड पे हमें क्या मिलता है, लोड मिल रहा होता है। अब इसकी कंस्ट्रक्शन आप देख लें, यहाँ पे जो है सो ये हमारे पास इनपुट सिग्नल है साइनोसाइडल और ये हमने Center tap transformer यूज़ किया हुआ है और ये नेसेसरी नहीं है, इस, इस तरह है कि यूज़ कर सकते हैं और कोई नहीं भी करना चाहिए। अगर पिछले डायग्राम को यहाँ पे देखें तो यहाँ पे Center tap नहीं है और यहाँ पे लगाया हुआ है, तो नेसेसरी नहीं है। Center tap वैसे भी यूज़ किया जाता है कि वोल्टेज के फ्लोज को कल, करंट के फ्लो को कंट्रोल करना होता है कि मैक्सिमम करना है, मिनिमम करना है, रिड्यूस करना होता है ताकि आगे डायोड्स कहीं डायोड्स को नुकसान ना पहुँचे, क्योंकि डायोड्स की पीआईवी वैसे भी इतनी ज़्यादा नहीं होती, आ, होती है डिफरेंट टेन वोल्ट से तकरीबन टेन किलो वोल्ट इसके दरमियान डायोड की जो पीआईवी होती है। अब यहाँ पे देखें ये टू और थ्री इस साइड पे हमने क्या किया है, इनपुट सिग्नल दे दिया है और वन और फोर को हमने यहाँ पे लोड दे के ग्राउंड कर दिया है। और इस तरह पे हमारा जो ये इनपुट सिग्नल है यहाँ पे ये इनपुट सिग्नल वही हमें आउटपुट पे मिल रहा होता है। उसके बाद अगर हम देखें तो इसमें चार डायोड्स हम यूज़ करते हैं, डी वन से लेकर डी फोर तक। दो डायोड्स जो है सो एक साइकिल को रेक्टिफाई करने के लिए या पॉजिटिव साइकिल को हम कह सकते हैं रेक्टिफाई करने के लिए दो डायोड्स यूज़ होते हैं और दूसरे डायोड्स दो डायोड्स यूज़ होते हैं नेगेटिव साइकिल को रेक्टिफाई करने के लिए। जब पॉजिटिव साइकिल को रेक्टिफाई कर रहे होते हैं तो उस वक्त जो है सो पहले दो डायोड्स रेट से हम डी वन और डी टू दे रहे होते हैं। डी वन और डी टू फॉरवर्ड बायस होते हैं और डी थ्री और डी फोर रिवर्स बायस होते हैं। और नेगेटिव साइकिल के लिए इसी तरह डी थ्री और डी फोर जो है सो वो पॉजिटिव बायस होते हैं और डी वन और डी टू स्विच ऑफ होते हैं एज ए वो रिवर्स बायस होती है। इसकी अब वर्किंग मैकेनिज्म देखें तो यहाँ पे अगर हम हमने Center tap लगाए हुए, यहाँ से हमारा इनपुट आ रहा है तो यहाँ से पॉजिटिव अगर पॉजिटिव साइकिल के लिए यहाँ से वोल्टेजेस फ्लो करते हैं डी वन से होते हुए, फिर यहाँ पे ग्राउंड, और इसी तरह यहाँ से निकल के ये लोड, लोड से फिर डी थ्री डी थ्री से फिर उसी जगह सर्किट कंप्लीट हो जाता है। और नेगेटिव साइकिल के लिए इसी तरह यहाँ पे नेगेटिव साइकिल के लिए डी टू और डी फोर जो है सो वो फॉरवर्ड बायस में होती है और इसी तरह यहाँ से नेगेटिव साइकिल फ्लो कर रहा होता है डी टू से होते हुए यहाँ से ग्राउंड, यहाँ से लोड से निकल के यहाँ डी फोर और उसी तरह यहाँ पे सर्किट कंप्लीट करती है। वर्किंग मैकेनिज्म यहाँ पे अगर आप देखें तो ये देखें पॉजिटिव साइकिल के लिए हमारा जो है सो ये ग्रीन में जो डायोड्स है डी वन और डी टू यहाँ पे ये फॉरवर्ड बायस होती है और इसी तरह ये वोल्टेजेस फ्लो करवाती है। यहाँ से आप देखें तो D1 और D2 हमारे पॉजिटिव साइकिल के लिए यूज़ हुई है, ये फॉरवर्ड बायस है और क्लोज सर्किट ऐसे काम करते हैं और D3 और D4 reverse bias होती हैं और ये ओपन सर्किट की तरह काम करते हैं। अब नेगेटिव साइकिल में क्या होता है, D4 और D3 forward bias होती है और ये एज अ क्लोज स्विच काम करती है और D1 और D2 यहाँ पे रिवर्स बायस हो जाती है और ये एज अ ओपन सर्किट काम करती हैं। इसी तरह हमारा जो है पूरा साइकिल जो ये इनपुट का साइ, साइकिल था, ये इनपुट साइकिल इसी तरह हमें एक ही डायरेक्शन में आउटपुट में शो हो रहा होता है। ये थी simple working mechanism full wave bridge rectifier की। एक अब इसमें करंट जो है सो वो यूनिडायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रहा होता है। आउटपुट पे आपने जिस तरह देखा कि करंट इसी तरह हमें आउटपुट जो है सो वो एक ही डायरेक्शन में इस तरह शो हो रहा था। और यहाँ पे जिस तरह हमारे पास सेंटर टेप ट्रांसफार्मर था, सेंटर टेप ट्रांसफार्मर में पॉजिटिव साइकिल को रेक्टिफाई करने के लिए सिर्फ एक डायोड यूज किया जाता था और यहाँ पे एक साइकिल को, एक हाफ साइकिल को रेक्टिफाई करने के लिए हमारे पास दो डायोड्स यूज की जाती है इंस्टेड ऑफ वन। अब एडवांटेजेस देखें तो एडवांटेजेस में पहली एडवांटेज हम डिस्कस कर चुके हैं कि सेंटर टेप ट्रांसफार्मर की नीड जो है सो वो एलिमिनेट हो गई है और आउटपुट जो है सो वो डबल हो गया है। ऐसे आप सेंटर टाइप सेंटर टैप में हमने देखा था कि किस तरह हमारे पास 24.3 वोल्टेजेस आ रही थी, तो यहाँ पे सेंटर टैप तो है नहीं, तो अगर हम सौ हंड्रेड वोल्टेजेस भी दें ओवरऑल सर्किट में से कोई two to three voltages drop होंगी क्योंकि हमारे पास चार डायोड्स यूज़ हो रही हैं, तो हमें आउटपुट में एक साइकिल के आउटपुट में एट अ टाइम हमें 49.3 वोल्टेजेस या 48 पॉइंट समथिंग उतने वोल्टेजेस हमें एक साइकिल के लिए मिलेंगे, जो कि ट्वाइस है जो सेंटर टेप में हमारे पास वोल्टेज मिलते मिल रहे थे उससे ट्वाइस हमें आउटपुट में मिल रहा होता है फुल वेव ब्रिज rectifier में। और यहाँ पे पी आई वी भी हमारे पास इसी तरह हाफ हो जाती है क्योंकि डायोड से होते वो लोड और उसी तरह वो सर्किट को कंप्लीट करते हैं, तो यहाँ पे पी आई वी जो है वो भी वन हाफ होती है सेंटर टेप से, P I V is equal to V M होता है यहाँ पे। अब डिसएडवांटेजेस की बात करें तो ओवरऑल वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे बढ़ गया है और जिस तरह हमारे पास सेंटर टेप में सिर्फ दो डायोड्स थी तो तकरीबन वन पॉइंट फोर वोल्ट सिलिकॉन के लिए और ज़ीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट जो है सो जर्मेनियम के लिए लॉस हो रहे थे। और यहाँ पे जो ओवरऑल वोल्टेज ड्रॉप है, वैसे एफिशिएंसी इसकी भी उतनी ही है जितनी हमारे पास है सेंटर टेप की थी, लेकिन ओवरऑल जो वोल्टेज ड्रॉप है अक्रॉस द डायोड्स वो ज़्यादा है as compare to center tap. उसके बाद अगर एप्लीकेशंस की बात करें तो एप्लीकेशंस में ये मॉडुले मॉडुलेशन के एम्पलीट्यूड को डिटेक्ट करने के लिए यूज़ होता है और ब्रिज rectifier जो है सो वो पोलराइज करने के लिए भी जो हमारे पास आउटपुट में मिल रहा होता है, इसमें फ्लक्चुएशंस है, यहाँ पे फ्लक्चुएट कर रहे होते हैं वोल्टेजेस। आप पीक पे जाते हैं, फिर जो है सो ज़ीरो वोल्ट्स पे आते हैं, फिर पीक पे जाते हैं, तो इनको पोलराइज करने के लिए भी डीसी वोल्टेज इलेक्ट्रिक वेल्डिंग में यूज़ होती है। और ब्रिज rectifier जो है सो वाइडली यूज़ होता है पावर सप्लाई में मुख्तलिफ डिवाइसेस की जो कैपेबल है हाई एसी वोल्टेज को लो डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए। और ये ये पावर सप्लाई करने का काम भी करते हैं अपनो जो सो डिवाइसेस को, जिस तरह डीसी वोल्टेज, जिस तरह मोटर है या एलईडी है, उनको डीसी वोल्टेज सप्लाई करने के लिए भी full wave bridge rectifier use होता है। अब फ्रीक्वेंसी जो इनकी है वो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे हमारे पास देखें, अगर फ्रीक्वेंसी एफ आउट है हमारे पास, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो हमारे पास इनपुट फ्रीक्वेंसी है उससे डबल में हमें आउटपुट फ्रीक्वेंसी मिल रही होती है। आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो है सो वो डबल है ऑफ इनपुट फ्रीक्वेंसी। और अगर हम अब इफिशिएंसी के फार्मूला को ड्राइव करें तो इफिशिएंसी के फार्मूला में हमारे पास डीसी आउटपुट वोल्टेजेस जो यहाँ पे आएंगे, जिस तरह हमने हाफ वेव rectifier के वोल्टेज हाफ वेव की जिस तरह हमने एफिशिएंसी निकाली थी, इसी यहाँ पे भी इसी तरह हम एफिशिएंसी निकालेंगे। यहाँ पे सिर्फ फ़र्क जो इतना है हमारे पास, यहाँ पे टाइम पीरियड जो है सो वो हाफ हो गया है। अगर वहाँ पे हम यूज़ कर रहे थे इनपुट वोल्टेजेस we, जिसे कहते हैं V is equal to V M sine theta, यहाँ पे हमारे पास टाइम पीरियड जो है सो वो हाफ हो गया है। जिस तरह हमारे पास वहाँ पे आउट करंट के लिए हम जिस तरह इंटीग्रेट करते थे तो वहाँ पे हम रखते थे वन अपान टू पाई, तो यहाँ पे हम रखेंगे टू अपान टू पाई, क्योंकि टाइम पीरियड हाफ हो गया तो टू टू से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास one upon pi time period आएगा और बाकी बिल्कुल चीज़ें वो उसी तरह रहेंगी। I T C के लिए V M upon sine theta होगा, इंटीग्रेट करेंगे ज़ीरो से पाई तक, और हमारे पास जो आउटपुट आएगा वो आएगा two I M upon pi. आप इस चीज़ से भी नोट कर सकते हैं कि हमारे पास जो वो, वहाँ पे I am जो हमारे पास I D C I थी, I D C हमारे पास थी I am अपान पाई, तो यहाँ पे आ रहा है two I M upon pi, तो टू जो है सो वो टाइम पीरियड की वजह से आ रहा है। पावर का फार्मूला है Full-wave rectifier के लिए वो है two I M divided pi का whole square into R L. Time period की वजह से चेंज हो रहा होता है जो टाइम पीरियड अपान टू है। इसी तरह अगर एसी पावर निकालें तो हमारे पास I C I R M S जिस तरह हम कहते हैं वो अगर निकालें तो वहाँ पे हमारे पास आ रहा था I M upon pi, I M upon two आ रहा था।
तो यहाँ पे इसी तरह time period one upon pi होगा और इस तरह यहाँ पे जो है वी एम का होल स्क्वायर यहाँ पे लेंगे, यहाँ पे इसका होल स्क्वायर और यहाँ पे हम लेंगे वन अपान टू, यहाँ पे लेंगे वन अपान टू, इस तरह से हम लेंगे और time period one upon pi ही रहेगा। तो हमारे पास जो यहाँ पे पी ए सी आएगा या I R M S आएगा वो आएगा I M upon under root two R F plus R L. अब हमारे पास यहाँ पे जो एफिशिएंसी है वो 81.2% तब आएगी जब हम आर एफ को निगलेक्ट करेंगे, और वो तब निगलेक्ट करेंगे या इग्नोर तब करेंगे जब हमारे पास जो आर एल लोड रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है as compare to R F. अगर लोड रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो तब जाके हमारे पास एफिशिएंसी जो आएगी वो 81.2% आएगी Full-wave rectifier के लिए। ये ब्रिज rectifier के लिए भी इतनी एफिशिएंसी आएगी और Center-tap transformer के लिए भी इतनी ही एफिशिएंसी हमें मिल रही होगी। अब नेचर ऑफ आउटपुट अगर हम देखें तो आउटपुट पे अगर हम इसको बायस करें, आउटपुट वैसे तो इसी तरह अगर हम यहाँ पे अगर पहला फिगर है वो है डीसी कंपोनेंट, हम डीसी कंपोनेंट दे रहे हैं, डीसी वोल्टेज अगर हम कहें कि सर्किट को दे रहे हैं 32 वोल्ट्स का, और उसके अलावा हम एसी सिग्नल भी दे रहे हैं, ये हमारे पास माइनस थर्टी टू से एटीन तक ये हम एसी एसी इनपुट दे रहे होते हैं। तो सर्किट में अगर हम एसी सिग्नल के साथ ही हम अगर बैटरी यूज़ करें, 32 वोल्ट की बैटरी यूज़ करें, तो तब जो हमारे पास ये आउटपुट शो हो रहा होगा वो ज़ीरो से लेकर 50 तक आ जाएगा। यहाँ से 18 ये वोल्ट्स अगर आप इसी तरह कहेंगे हम हमने इसे बायस कर दिया है क्लियर, और ये जो वेव है वो बैटरी की वजह से, डीसी बैटरी की वजह से वो शिफ्ट हो गई है अपर साइड पे, पॉजिटिव साइड पे, आ, और हमारे पास जो आउटपुट आएगा वो ज़ीरो से लेकर 50 वोल्टेज तक का आएगा डीसी बैटरी की वजह से जो हमने सर्किट को क्लियर कर दिया है। आप इसे वर्क बेंच पर या मल्टी सिम पर आप इसे चेक कर सकते हैं। आउटपुट इसी तरह हमारे पास ज़ीरो वोल्ट जो है सो जो टाइम पीरियड हमारे पास है ज़ीरो, ये यहाँ से हमारे पोर्ट वोल्टेज जो है वो जो सिग्नल है वो ज़ीरो वोल्ट से ऊपर चला जाएगा। उसके बाद हम अगर ripple factor की बात करें तो ripple factor आप कहते हैं कि किस तरह किस चीज़ को है, जो हमारे पास आउटपुट आ रहा होता है। आप यहाँ तक जो हमने डिस्कस किया है कि फुल वेव में या हाफ वेव में जो हमें आउटपुट मिल रही होती है उसमें थोड़ी फ्लक्चुएशंस होती हैं। जो फ्लक्चुएशंस हैं वो एसी कंपोनेंट्स की वजह से हैं। तो एसी कंपोनेंट्स की या ये फ्लक्चुएशन जो addition of AC components to DC components जो है इसे हम रिपल कहते हैं। और ये जो है सो हमारे पास डीसी वोल्टेजेस की या डीसी पावर पे चलने वाली जो डिवाइसेस हैं वो उनके लिए मसला करेंगी। तो इसको हम फर्दर स्मूथन करने के लिए, स्मूथ करने के लिए हम फ़िल्टर्स का यूज़ करते हैं कि ताकि रिपल कम से कम हो तो हमारे पास जो आउटपुट है वो ज़्यादा एफिशिएंट रहेगी। ये एसी कंपोनेंट जो होती है वो अनडिज़ायरेबल होती है और ये पल्सेशंस होती हैं आउटपुट में हमें शो हो रही होती है। जो हमारे पास AC component rectifier output voltage में है उन्हें हमें रिपल वोल्टेज कहते हैं और एसी कंपोनेंट आउटपुट करंट में है उन्हें हमें रिपल करंट कहते हैं। तो अगर ripple factor का फार्मूला ड्राइव करें तो फार्मूले से पहले जो ripple factor है उस वो कहता है कि ratio of R M S value of A C component to the D C component in the rectifier output is known as ripple factor. यानी कि आर एम एस जो वैल्यू है ए सी अपान, ये अगर सीधा करें फार्मूला की बात करें तो ripple factor is equal to I A C upon I D C होती है, यानी A C components upon D C component is known as ripple. ये हमने डिस्कस कर दिया है। I C component upon D C component जो है वो जो ए सी कंपोनेंट से ऐड हो रही होती है डी सी में, उसे हम रिपल कह रहे होते हैं। अब क्योंकि डी सी कंपोनेंट अपॉन में अगर हमारे पास जो है सो ripple factor जो है वो वन से ज़्यादा जो वैल्यू आ रही है हमारे पास वन से ज़्यादा आ रही है, यानी कि ए सी कंपोनेंट्स ज़्यादा है डी सी कंपोनेंट्स के अंदर, तो वो जो है सो उसमें रिपल ज़्यादा है और वो वेव जो है सो बिल्कुल जिस तरह के यूज़ की उसे बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते और स्मूथन करने में भी ज़्यादा टाइम और एनर्जी यूज़ होगी और आउटपुट भी उस तरह का नहीं मिलेगा। तो ripple factor is very important in deciding the effectiveness of ripple rectifier output. ये rectifier आउटपुट की एफिशिएंसी को डिवाइड डिफाइन करता है कि कितना इफेक्टिव हमें आउटपुट मिला है। अगर स्मॉलर ripple factor है, फिर ripple factor की वैल्यू कम है तो हमारे पास जो आउटपुट है वो बहुत ज़्यादा अच्छी आई है, यानी कि इफेक्टिव आई है। और अगर हमारे पास ripple factor वो है वो फ्लक्चुएशंस एसी कंपोनेंट्स की ज़्यादा है तो हमारे पास वो बिल्कुल इफेक्टिव नहीं होती आउटपुट। अब अगर हम इसकी मैथमेटिकल एनालिसिस देखें तो मैथमेटिकली हमारे पास जो रिपल हमारे पास वैल्यू है वो होता है I R M S बराबर होता है I R M S is equal to I A C plus I D C. जो हमारे पास I R M S का स्क्वायर होता है वो इक्वल होता है आई ए सी का square plus I D C का स्क्वायर। तो हमारे पास अगर आई ए सी निकालें तो आई ए सी हमारे पास आता है I R M S, यहाँ पे होता है I R M S. हम अगर आई ए सी निकालें तो आई ए सी इक्वल होता है I R M S का square minus I D C का स्क्वायर होल स्क्वायर रूट। और यहाँ पे अगर हम इसको I D C से डिवाइड करें हर जगह पे अगर हम I D C से इसे डिवाइड करें तो ये बच जाता है यहाँ पे Ripple factor. अगर हम यहाँ पे आई ए सी इक्वल टू होता है I R M S का whole square minus I D C का स्क्वायर स्क्वायर रूट में अगर हम I D C दोनों तरफ से डिवाइड करें तो हमारे पास क्या आ जाता है I R M S का square upon I D C square square minus यहाँ पे ये I D C का स्क्वायर, ये भी I D C का स्क्वायर, तो ये कट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन। तो ये आई ए सी अपन I D C हमने जिस तरह पिछले हमने जिस तरह डिफाइन बताया कि पीछे डिस्कस किया था, हमने जिस तरह पीछे डिस्कस किया था कि I A C upon I D C किस चीज़ के बराबर होता है, वो रिपल के बराबर होता है, Ripple factor के बराबर, और इक्वल टू यहाँ पे I R M S square upon I D C square minus यहाँ पे क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, क्योंकि I D C का स्क्वायर अपन I D C का स्क्वायर ये वन हो जाएगा। तो अगर हम हाफ वेव के लिए निकालें तो हाफ वेव में अगर I R M S या हम कहें कि आई ए सी की वैल्यू पुट करें जो है I am अपान पा टू, और I D C का अगर इनपुट करें तो वो होता है I am अपान पाए का होल स्क्वायर। तो हमारे पास हम इसे जो है सो रिपल निकालें तो हमारे पास हाफ वेव का जो Ripple factor होता है वो होता है वन पॉइंट टू वन, यानी कि हमारे पास हाफ वेव जो है सो वो इतना इफेक्टिव आउटपुट नहीं देगा, वो इतना इफेक्टिव आउटपुट हमारे पास नहीं मिल रहा होगा हाफ वेव में। अगर फुल वेव में देखें तो फुल वेव में इसी तरह यहाँ पे I R M S और I D C की वैल्यूज़ पुट करें तो हमारे पास फुल वेव में आता है ज़ीरो पॉइंट फोर एट, यानी कि हमारे पास जो फुल वेव में Ripple factor है होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है, यानी I D C के कंपोनेंट ज़्यादा होते हैं और वो हमारे पास इफेक्टिव आउटपुट शो कर रहा होता है। तो इस तरह हमारे पास ये था हमारे पास Ripple factor के डेरिवेशन और ये वैल्यूज़ के हमारे पास Ripple factor हाफ वेव में कितना आ रहा होता है और फुल वेव में कितना आ रहा होता है। उसके बाद अब यहाँ पे अगर आप कंपैरिजन देखें स्कीमेटिक डायग्राम का, हाफ वेव हाफ वेव में एक डायोड होता है और लोड रेजिस्टेंस ये, ये और हमें आउटपुट इस तरह शो कर रहा होता है, पहले पॉजिटिव हाफ साइकिल, फिर ज़ीरो, फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल, फिर ज़ीरो। और सेंटर टेप में इसी तरह यहाँ पे ग्राउंड होता है और यहाँ पे आ, दो डायोड्स यूज़ करते हैं और ब्रिज rectifier में हम चार डायोड्स यूज़ कर रहे होते हैं और हमें आ, जो आउटपुट मिल रहा होता है वो पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ साइकिल दोनों का आउटपुट शो हो रहा होता है। उसके बाद अब कंपैरिजन करें तो हमारे पास हाफ वेव जो है, हाफ वेव में नंबर ऑफ डायोड्स हमने एक यूज़ किया था और सेंटर टेप में दो डायोड्स तो और आ, Full wave bridge rectifier में चार डायोड्स यूज़ कर रहे होते हैं। और ट्रांसफार्मर सिर्फ सेंटर टेप के लिए नेसेसरी होता है और ब्रिज rectifier में हमें नेसेसरी नहीं होता और हाफ वेव में भी नेसेसरी, नेसेसरी नहीं होता। एफिशिएंसी हाफ वेव की बहुत कम हो रही होती है, 40.6%, और सेंटर टेप और ब्रिज rectifier की एफिशिएंसी 81.2% होती है। और ripple factor हाफ में, में 1.21 होता है और सेंटर टेप में 0.48, यानी कि हमारे पास सेंटर टेप और full wave, full bridge recti-, full wave bridge rectifier जो होता है वो इफेक्टिव होते हैं as compare to half wave rectifier. और आउटपुट फ्रीक्वेंसी, अ, दोनों की, अ, ज़्यादा होती है, डबल होती है सेंटर टेप और ब्रिज recti-, bridge rectifier की, और हाफ वेव में से एफिशिएंसी आउटपुट, अ, फ्रीक्वेंसी जो होती है वो सेम होती है। इसी तरह पीक इनवर्स वोल्टेज जो है वो सेम होता है हाफ वेव में और full, full wave center tap में हमारे पास पीक इनवर्स टू वी एम होता है, डबल होता है पी, पी आई वी, और ब्रिज rectifier में भी सेम वी एम होता है। यानी कि हमें ब-, हमारे पास जो है सो डायोड, अ, की, अ, जो पी आई वी वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए सेंटर।